नमस्कार, मैं साक्षी, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। बीपीएससी शिक्षक भर्ती परीक्षा फेज तीन के लिए 25 फरवरी तक रजिस्ट्रेशन का मौका। headmaster के पदों पर बहाली के लिए गाइडलाइन जारी। Bihar में शराब मिलने पर पूरे परिसर में नहीं होगी कार्रवाई। IGIMS की सुविधाओं में होगा इजाफा। रविचंद्रन अश्विन ने इंग्लैंड के खिलाफ टेस्ट मैच में बनाया रिकॉर्ड। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। बीपीएससी शिक्षक भर्ती फेज तीन के लिए 25 फरवरी तक रजिस्ट्रेशन का मौका। बीपीएससी शिक्षक भर्ती फेज तीन के लिए 25 फरवरी तक रजिस्ट्रेशन करने का मौका है। वहीं ऑनलाइन आवेदन की अंतिम तिथि 23 फरवरी तय है और उसके बाद लेट फीस के साथ 25 फरवरी तक रजिस्ट्रेशन का मौका मिलेगा। आपको बता दें कि 10 फरवरी से ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया शुरू हुई थी और फिलहाल करीब तीन लाख शिक्षक अभ्यर्थियों ने भर्ती के एग्जाम के लिए आवेदन कर दिया है। बीपीएससी की ओर से आयोजित शिक्षक भर्ती फेज तीन में छियासी हजार चार सौ चौहत्तर रिक्त पदों पर बहाली होगी और इसकी परीक्षा सात से लेकर के सत्रह मार्च तक आयोजित होगी। जानकारी के अनुसार प्राथमिक और माध्यमिक विद्यालयों में सैतालीस हजार से अधिक रिक्तियां हैं और इसमें आरक्षण का नियम भी लागू होगा। Bihar में सत्रह IAS को मिला प्रमोशन। Bihar सरकार ने प्रशासनिक सेवा के Bihar कैडर के सत्रह आईपीएस ऑफिसर्स को प्रमोशन दे दिया है। सामान्य प्रशासन विभाग ने इसको लेकर सूचना जारी की है। आपको बता दें कि सत्रह अफसरों को सामान्य विशेष सचिव के रूप में प्रमोशन मिला। मधेपुरा के बंदोबस्त पदाधिकारी ब्रजेश कुमार, सहरसा के विश्वनाथ चौधरी, मधुबनी नगर निगम के आयुक्त अनिल चौधरी, ग्रामीण विकास विभाग के अपर सचिव अरविंद मंडल आदि अफसरों को प्रोन्नति दी गई। और इनके अलावा पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन विभाग के अपर सचिव वीरेंद्र पासवान, किशनगंज के बंदोबस्त पदाधिकारी शिव कुमार शैव, पीएचडी विभाग के अपर सचिव निर्मल कुमार, राज्य निर्वाचन आयोग के सचिव मुकेश कुमार सिन्हा आदि का प्रमोशन हुआ है। headmaster के पदों पर बहाली के लिए गाइडलाइन जारी। शिक्षा विभाग ने चालीस हजार से अधिक headmaster के पदों के लिए बहाली निकाली है और आपको बता दें कि इसके बाद नियुक्ति और सेवा शर्त नियमावली 2024 को जारी किया गया। अधिकतम तीन बार के लिए headmaster के पदों पर अभ्यर्थी परीक्षा देंगे और Bihar लोक सेवा आयोग की ओर से headmaster के पद पर बहाली ली जाएगी। इसे प्रारंभिक विद्यालय शिक्षक नियमावली 2024 के नाम से जाना जाएगा। सीधी भर्ती के आधार पर प्रारंभिक स्कूलों में शिक्षकों की भर्ती होगी और बीपीएससी के द्वारा परीक्षा के लिए पाठ्यक्रम का निर्धारण प्रशासनिक विभाग के परामर्श के बाद होगा और परीक्षा के प्रश्नों का निर्धारण से लेकर उत्तर पुस्तिका का निर्धारण बीपीएससी करेगी। आपको बता दें कि एग्जाम का कट ऑफ मार्क्स परामर्श के बाद निर्धारित होगा। IGIMS के सुविधाओं में होगा इजाफा।
Bihar के उप मुख्यमंत्री सह स्वास्थ्य मंत्री सम्राट चौधरी ने पटना के IGIMS अस्पताल का निरीक्षण किया। मंत्री को अचानक देखकर स्वास्थ्य कर्मियों में अफरा तफरी का माहौल हो गया। सम्राट चौधरी ने डॉक्टर और कर्मियों से बातचीत की और इसके साथ ही उन्होंने मरीजों से भी बातचीत की है। इमरजेंसी वार्ड में बेड की कमी को देखकर डिप्टी सीएम ने सवाल उठाए और उन्होंने कहा कि उन्हें इमरजेंसी में दिक्कत से संबंधित शिकायत मिली और इसके बाद वो यहाँ निरीक्षण के लिए पहुंचे। डिप्टी सीएम ने जानकारी दी कि उन्होंने सभी को जरूरी दिशा निर्देश दे दिए हैं और साथ ही किसी को कोई परेशानी होती है तो इसका खास ख्याल रखा जाएगा। डिप्टी सीएम सम्राट चौधरी ने इमरजेंसी में बेड की संख्या को बढ़ाने का ऐलान किया और इसके साथ ही जानकारी दी है कि अस्पताल में गरीबों के लिए मुफ्त में दवा उपलब्ध कराई जाती है। सक्षमता परीक्षा के लिए दो लाख से अधिक शिक्षकों ने किया आवेदन। सक्षमता परीक्षा के लिए दो लाख से अधिक शिक्षकों ने आवेदन कर दिया। आपको बता दें कि नियोजित शिक्षकों को राज्यकर्मी का दर्जा देने के लिए सक्षमता परीक्षा का आयोजन होगा और इसमें दो लाख सत्ताईस हजार आवेदन आ चुके हैं। इसका मतलब यह है कि सत्तर प्रतिशत लोगों ने इसके लिए आवेदन किया है। वहीं शिक्षा विभाग ने शेष बचे हुए शिक्षकों से आवेदन करने की अपील की है। मालूम हो कि ये परीक्षा ऑनलाइन के साथ साथ ऑफलाइन माध्यम से भी ली जाएगी और पहले ही प्रवेश पत्र को जारी कर दिया गया है। छब्बीस मार्च से तेरह मार्च तक पहले चरण की परीक्षा ऑनलाइन मोड में ली जाएगी। Pawan singh और ज्योति सिंह के तलाक को लेकर सामने आई अपडेट। Pawan singh और ज्योति सिंह के तलाक को लेकर अपडेट सामने आई है। सोशल मीडिया पर यूजर्स कपल को बधाई दे रहे हैं और कई लोग उन्हें शुभकामनाएं दे रहे हैं। आपको बता दें कि लोगों का कहना है कि एक्टर एक बार फिर से ज्योति सिंह के साथ अपनी नई जिंदगी की शुरुआत करने जा रहे हैं। चर्चा हो रही है कि दोनों के रिश्ते में सुधार हुआ है। वहीं भोजपुरी एक्टर के मैनेजर दीपक सिंह इस बात का खंडन नहीं करते हैं। उनका कहना है कि दोनों के रिश्तों में धीरे धीरे सुधार देखने को मिल रहा है। हालांकि इस बात की पूरी सच्चाई क्या है ये कुछ दिनों के बाद साफ होगी। मालूम हो कि Pawan singh और ज्योति सिंह के तलाक का मामला आरा कोर्ट में चल रहा है। महाराष्ट्र के पूर्व सीएम के निधन पर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने जताया शोक। महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री और लोकसभा के पूर्व अध्यक्ष मनोहर जोशी के निधन पर सीएम नीतीश कुमार ने शोक जताया और साथ ही उन्होंने कहा है कि देश की राजनीति में उनका बहुमूल्य योगदान रहा है। उनके निधन से महाराष्ट्र के साथ साथ पूरे देश की राजनीतिक और सामाजिक क्षेत्र में अपूरणीय क्षति हुई। आपको बता दें कि मुरली मनोहर जोशी का निधन छियासी साल की उम्र में हुआ है और इन्हें हृदय से संबंधित परेशानी थी और उनकी स्थिति गंभीर थी। इसके बाद उन्हें आईसीयू में रखा गया और इन्हें इन्हें शिवसेना के संस्थापक दिवंगत बाला साहेब ठाकरे का सबसे करीबी माना जाता था। केके पाठक के खिलाफ पूर्व शिक्षा मंत्री ने की कार्रवाई की मांग। शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव केके पाठक के खिलाफ पूर्व शिक्षा मंत्री प्रोफेसर चंद्रशेखर ने कार्रवाई की मांग की है। उन्होंने सोशल मीडिया पर लिखा है कि जिस गौरवमयी भारतीय संस्कृति में ब्रह्मा विष्णु महेश से भी ऊपर गुरुओं को रखा गया है, वहां एक अधिकारी अदृश्य शक्ति के बल पर गुरुजनों के प्रति अपशब्द कहने का दुस्साहस करता है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के आदेशों की भी अवहेलना हो रही है, ये बेहद ही शर्मनाक बात है। शिक्षा मंत्री ने केके पाठक के खिलाफ कठोर कार्रवाई की मांग की। आपको बता दें कि Bihar विधानसभा में भी विपक्ष केके पाठक को लेकर लगातार हंगामा कर रहा है।
Bihar में शराब मिलने पर पूरे परिसर में नहीं होगी कार्रवाई। Bihar में शराब मामले में हाईकोर्ट ने अहम सुनवाई की है। साथ ही कहा है कि अगर कहीं से शराब मिलता है तो पूरे परिसर को सील नहीं किया जाएगा। पूरे परिसर को सील करने की कार्रवाई को हाईकोर्ट ने गलत बताया और याचिकाकर्ता ने कोर्ट को बताया था कि आटा मिल के ग्राउंड फ्लोर से शराब की बरामदगी हुई, लेकिन पूरे तीन तल्ले मकान को ही सील कर दिया गया। इस पर कहा गया है कि जिस जगह से शराब मिली है उसी जगह को सील किया जा सकता है, पूरे परिसर को सील करना गलत है। वहीं याचिकाकर्ता ने कोर्ट से आटा मिल को नीलाम करने से रोक की मांग की है और साथ ही शराब के साथ हाजमोला के कार्टन को जब्त करने पर आपत्ति जताई। इस पर कोर्ट ने सरकार से सकारात्मक जवाब मांगा। वहीं सकारात्मक जवाब नहीं मिलने पर मुजफ्फरपुर पुलिस या फिर आबकारी विभाग के संबंधित अधिकारी को तलब किया जाएगा। पटना में advertiser ओपी तिवारी के कई ठिकानों पर छापेमारी। पटना में advertiser ओपी तिवारी के कई ठिकानों पर छापेमारी हुई है। ईडी की विशेष टीम ने पटना नगर निगम में हुई होर्डिंग घोटाले के मामले में कार्रवाई की। निगम के advertiser ओम प्रकाश तिवारी के कई ठिकानों पर सघन छापेमारी की गई। कदमकुआं इलाके में स्थित उनके फ्लैट में कई घंटों तक तलाशी ली गई है। फिलहाल इसकी जांच की जा रही है और इसके बाद पूरा मामला स्पष्ट हो जाएगा। आपको बता दें कि ओम प्रकाश तिवारी की निजी कंपनी पर निगम में होर्डिंग और बस स्टॉप के रखरखाव के साथ विज्ञापन में धांधली का आरोप है। मेयर सीता साहू ने इसे लेकर मामला दर्ज कराया था और इसके बाद ईडी पूरे मामले की जांच कर रही है। स्कूलों को रजिस्ट्रेशन के लिए 28 फरवरी तक का मौका। पटना में कई निजी स्कूल ऐसे हैं जो नामांकन के लिए रजिस्टर्ड नहीं है। शिक्षा का अधिकार कानून के तहत गरीब बच्चों के एडमिशन के लिए पंद्रह स्कूलों का रजिस्ट्रेशन हुआ है। वहीं 936 स्कूल रजिस्टर्ड नहीं है। इन्हें ई संबंधन पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन के लिए 28 फरवरी तक का समय दिया गया है। शिक्षा विभाग ने इसे लेकर आदेश जारी किया। आरटीई के तहत दाखिला लेने वाले बच्चों की डिटेल ज्ञानदीप के पोर्टल पर साझा करना जरूरी है। शिक्षा पदाधिकारी अपने स्तर से इन बच्चों की पढ़ाई को लेकर जांच करेंगे और सभी स्कूलों को आरटीई के तहत एडमिशन की सूची जिला स्तरीय कार्यालय में जमा करने का आदेश दिया गया है। बक्सर में गंगा नदी पर पुल का होगा उद्घाटन। Bihar के उप मुख्यमंत्री सह पथ निर्माण मंत्री Vijay Sinha ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के Bihar आगमन को लेकर अपडेट दिया। साथ ही उन्होंने जानकारी दी कि वो Bihar में राज्यवासियों को करोड़ों की सौगात देंगे। पीएमजेपी सेतु के समानांतर सिक्स लेन पुल, बक्सर में गंगा नदी पर पुल सहित कई सड़कों का उद्घाटन करेंगे। उप मुख्यमंत्री ने बताया है कि डबल इंजन की सरकार उपलब्धियों की सौगात देगी। Bihar की सीमा से गुजरने वाली चार एक्सप्रेस वे को छह लेन में बदलने का केंद्र सरकार से अनुरोध किया गया है। और उप मुख्यमंत्री ने बताया है कि तेरह किलोमीटर लंबी सड़कों की रियल टाइम मॉनिटरिंग को लेकर मुख्यालय में कंट्रोल एंड कमांड सेंटर की स्थापना हुई और इसके उपयोगिता को देखते हुए खनन विभाग को इसे लागू करने का आदेश दिया गया।
तेजस्वी यादव की रैली में नहीं दिखने की हिना शहाब ने बताई वजह। Bihar विधानसभा के नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव जन विश्वास रैली कर रहे हैं। इसमें दिवंगत सांसद शहाबुद्दीन की पत्नी हिना शहाब नजर नहीं आई और इसे लेकर चर्चाओं का बाजार गर्म हो गया। इसके बाद हिना शहाब ने जवाब दिया है कि वो निजी काम में व्यस्त है, कहां और किसका कार्यक्रम है उन्हें इस बात की जानकारी नहीं है। और इधर सिवान की जनसभा में लोग हिना शहाब और उनके परिवार के लोगों को देखना चाहते थे। आरजेडी के पोस्टर में शहाबुद्दीन की तस्वीर थी, लेकिन उनके परिवार का कोई सदस्य इस रैली में शामिल नहीं हुआ। कहा जा रहा है कि Bihar की सियासत में आरजेडी के लिए शहाबुद्दीन एक अहम नेता रहे हैं। मालूम हो कि तेजस्वी यादव 20 फरवरी से जनविश्वास यात्रा में जुटे हैं। उन्हें जगह जगह लोगों का भारी समर्थन भी मिल रहा है। राजनाथ सिंह और केशव प्रसाद मौर्य का होगा Bihar दौरा। लोकसभा चुनाव को लेकर तैयारी तेज हो चुकी है। तेजस्वी यादव जन विश्वास यात्रा कर रहे हैं। वहीं भाजपा के कई दिग्गज नेता Bihar दौरे पर आने वाले हैं। उत्तर प्रदेश के डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य आरा जिले में जनसभा को संबोधित करेंगे और इधर रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह 28 फरवरी को दरभंगा पहुंचेंगे। यहाँ वो लोगों को संबोधित करेंगे। इसके अलावा गृह मंत्री अमित शाह का भी Bihar दौरा संभावित है। वो आगामी 5 मार्च को Bihar आ सकते हैं। इधर 3 मार्च को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बेतिया आ सकते हैं। आपको बता दें कि प्रधानमंत्री इस दौरान वहां के लोगों को करोड़ों की योजना की सौगात भी दे सकते हैं। रविचंद्रन अश्विन ने इंग्लैंड के खिलाफ टेस्ट मैच में बनाया रिकॉर्ड। इंग्लैंड बनाम इंडिया के चौथे टेस्ट मैच में रविचंद्रन अश्विन ने विकेट लिया है और इसके साथ ही उन्होंने इंग्लैंड के खिलाफ टेस्ट मैचों में अपना 100 विकेट पूरा कर लिया। इंग्लैंड के खिलाफ टेस्ट मैचों में 100 विकेट लेने वाले अश्विन पहले भारतीय बॉलर बन चुके हैं और इससे पहले किसी भारतीय बॉलर ने इस तरह की रिकॉर्ड को हासिल नहीं किया। वहीं मालूम हो कि भारत और इंग्लैंड के टेस्ट मैच में गेंदबाज जेम्स एंडरसन सबसे ज्यादा विकेट लेने वाले गेंदबाज है। इन्होंने 145 विकेट अपने नाम किया है। इस पूरे लिस्ट की बात करें तो तेज गेंदबाज में अश्विन दूसरे नंबर पर पहुंच चुके हैं। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत सारे लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है उमेश श्रीदेव, रुपेश, अशोक राज, दीपू चंद्रा, गोनर शर्मा, सदुल्ला पालवी, मनोज कुमार, खुशी शर्मा, पंकज कुमार चौधरी, लक्ष्मी नारायण, नौशाद रजा, बैजनाथ, रवि कुमार राम, आयुष कुमार राम, मंजीत कुमार, रंजीत मिश्रा, अहमद, अमन कुमार महतो, राजकुमार, अमन कुमार महतो। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का हमारा सवाल है, के के पाठक पर विपक्ष के नेताओं द्वारा कार्रवाई की मांग को लेकर आपकी राय क्या है? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही और Bihar की तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना नहीं भूलें। धन्यवाद।